तो उत्र प्रिदेश के सियासतें बुल्डोजर के बाद भेडिये की भी एंट्री होच पी है और निशाने पर है अखलेश अदब और शिवपाल यादब CM योगी ने न सिर्फ अखलेश और शिवपाल की तुलना भेडियों के आतंक के डर से की बलकि उन्होंने 2017 से पहले भेडिया काल भी बता दिया और उसका जिक्र कर दिया CM योगी ने कहा आज भेडिये उत्पात मचा रखे हैं 2017 से पहले चाचा भतीजे का उत्पात हुआ करता था तो अखलेश अदो ने कहा कि सरकार अपनी नाकामी को छिपा रही है सरकार भेडिये से लोगों को बचा नहीं पा रही CM योगी ने वसूली का जिक्र किया तो अखलेश यादव ने भी पुराने रिकॉर्ड खंगाल ने शुरू कर दिया और कई बड़ी बाते कही हैं आपको सुनवाते हैं जिन भेडियों के तांड़ों से पचास-पचास गाओं में देश्यत फैली है जिस भेडिये के आतंग से बच्चा-बच्चा डरा सेहमा है अब उस भेडिये पर उत्तर प्रदेश की सियासत आक्रामक हो चुकी है अखलेश यादव ने जैसे ही आदम खोर भेडियों को यूपी की सियासत में एंटर करवाया वैसे ही योगी ने जुबानी एंकाउंटर कर दिया सियाम योगी ने भेडियों के आतंग को समाजवादी पार्टी के शासंकाल से जोड़ दिया और बता दिया कैसे 2017 से पहले सियासी भेडिये उत्पात मचा रहे थे चाचा और भुटीचे में होल लगती थी वसूली को ले करके कौन कितना वसूल कर ले एरिया बटे हुए थे मैं देख रहा हूं है इस समय कुछ आदम खोर भीडिया प्रदेश के अंदर अलग अलग जन्पदों में कुद्पात मचा रहे है और कमोवेस यही इस्तिती 2017 के पहले प्रदेश की थी यह लोग उस समय कितने तबाई मचाई वे थे किसी से छुपावा नहीं है और इनके भी एरिया बटे वे थे वह सूली के कहीं चाचा कहीं बतेजे माहारत के सारे रिस्ते थे सारे रिस्ते थेल जाएगा माहारत का दूसरे दिस से हमाँ देखने को मि सियम योगी ने ना सिर्फ समाजवादी पार्टी के शासनकाल को भेडियों की देश्चत से जुड़ा बलकि उन्होंने अकलेश यादव और शिपाल यादव को भी निशाने पर ले लिया सियम योगी ने कहा चाचा भतीजा 2017 से पहले प्रदेश में भेडिया राज लाना चाहते थे भेडियों की तरह इनके भी वसूली के इलाके बटे हुए थे दोनों आदम खोर भेडियों की तरह उत्पात मचा रहे थे योगी की इसी टिपणी पर जब निउज 18 के रिपोर्टर ने अखलेश से सवाल पूछे तो उन्होंने सवाल को नजर अंदाज करते हुए रुख विधान सभा का कर लिया सदन में वाकाईदा लखीमपूर पीलीभी वहराइच सराबस्ती और आपके विजनोर उन जिरों की सुची दी गई कि यहां से लोगों के जंगल से जो जानवार आ रहे हैं जिसकी वज़े से जान जा रही है कही सोर किसान गरीब उनकी जान गई है हम लोगोंने मदद के लिए कहा सरकार से की मदद करें बर्यवारों की लेकि कोई मदद नहीं की कि सरकार की तरफ से और इधर सरकारी नहीं बता पा रहे ही कि आखिरकार बच्चों को कौन उठा ले जा रहा है सियासत के इस भेडिया काल में अब जुबानी संग्राम छड़ चुका है पीजेपी 2017 से पहले की देश्यत को जनता के सामने ला रही है तो समाजवादी पार्टी भी अब हमलावर हो चुकी है भेडिया जो है वो लालची होता है धूरत होता है और 2017 के परे लालची और धूरतों का जो है वो कारेकाल था तो चाचा भतीजे जो है वो भेडियों के आतंके प्रतिकतों हैं ही योगी आधित नाशिजी ने इसलिए जो है मनशुरूपी भेडियों को पहचानने का काम किया है समाज में आप विरुजज़गारी दूर नहीं कर पा राहे है। तब आप पिछली सरकारों को के उपर एक negativity थोपने की कोशिश करते हो यानि जिस भेडिये को निप्टाने के लिए वन विभाग समेथ यूपी पुलिस दलबल के साथ खेत खलियानों की खाक चान रही है अब उसी भेडिये की तहशत पर सियासब भी जमकर हो रही है और जिक्र 2017 से पहले समाजवादी पार्टी के शासनकाल का हो रहा है प्यूर रपोर्ट ब्यूज 18